हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Abhishek Jain from software technology Indore से। हम यहां पर जावा प्रोग्रामिंग के वीडियो लेक्चर्स पढ़ रहे हैं और इन वीडियो लेक्चर की सीरीज़ में आज हमारा लेक्चर नंबर टेन है। और इस लेक्चर में हमें ये पढ़ना है कि printf मेथड की क्या वर्किंग है। हालांकि हमने लास्ट लेक्चर में ही printf मेथड को पढ़ा था, लेकिन इसमें ये पढ़ना है कि printf नाम की मेथड ने हमें और कौन-कौन से फीचर्स प्रोवाइड करे हैं और क्या-क्या वो वर्क कर सकती है। तो इस printf नाम की मेथड को समझने के लिए हम सबसे पहले चलते हैं अपने प्रोग्राम के पास, जहां पर अपना प्रोग्राम सेव है। एफ ड्राइव के अंदर जावा डेमो के अंदर लास्ट एग्जाम्पल है ट्वेल्व नंबर का, इसको क्या करा हमने ओपन करा और इस वाले एग्जाम्पल को अपने देखा था। हम यहाँ पर सीएमडी को ओपन कर रहे हैं, फिर इस वाले प्रोग्राम को सेव करते हैं थर्टीन नंबर के नाम से। तो हमने सेव कर दिया demo one three dot java के नाम से और क्लास का नाम भी क्या दे दिया वन थ्री। अब समझना इस बात को, जैसे आपने लिखा यहाँ पर x equal to five zero, तो यहाँ पर आउटपुट कितना आकर डिस्प्ले होगा, x equal to five zero output आकर डिस्प्ले हो जाएगा। आपने program number one three Java C demo one three को क्या करा यहाँ पर कंपाइल करा और वन थ्री को क्या करा आपने यहाँ पर रन करा। तो रन करने पर इसने क्या करा यहाँ पर कि आउटपुट लाकर डिस्प्ले करवा दिया x equal to five zero. ठीक है, अब आगे हमें ये पढ़ना है कि जो आपने परसेंटाइल d लिखा था, d का मतलब क्या होता है डेसिमल। ठीक है, ऐसे ही जावा प्रोग्रामिंग ने हमें एक और फॉर्मेट स्पेसिफायर प्रोवाइड करा है, उसका नाम क्या है परसेंटाइल ओ। और परसेंटाइल ओ का मतलब क्या होता है यहाँ पर ऑक्टेल। ठीक है, परसेंटाइल ओ का मतलब क्या होता है यहाँ पर ऑक्टेल। अब समझना नंबर किस में चल रहा है, ये डेसिमल में, लेकिन ये क्या है ओ का मतलब ऑक्टेल। देखो डेसिमल का डेसिमल में पचास आकर डिस्प्ले हो गया, लेकिन डेसिमल का ऑक्टेल में कितना आउटपुट आकर डिस्प्ले होगा, इस चीज़ को हमें क्या करना है यहाँ पर समझना है। चलो हम समझने की कोशिश करते हैं कि डेसिमल नंबर को, तो इसके लिए क्या पढ़ना पड़ेगा टॉपिक अपना नेक्स्ट, डेसिमल नंबर को ऑक्टेल नंबर में हम कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो समझना इस चीज़ की प्रोसेस। देखो डेसिमल में नंबर कितना चल रहा है अपना फाइव जीरो, डेसिमल से आपको कन्वर्ट करना ऑक्टेल, नंबर कितना चल रहा है फाइव जीरो। ऑक्टेल के पास कितनी डिजिट होती है टोटल एट। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस नंबर को एट से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो एट से आपने सिक्स टाइम डिवाइड करा तो सिक्स टाइम डिवाइड हो गया, लेकिन टू क्या बच गया आपका रिमाइंडर बच गया। और फिर एट से आपने क्या करा सिक्स को डिवाइड करा तो सिक्स तो डिवाइड हो नहीं सकता, इसलिए सिक्स का सिक्स क्या होगा एज इट इज़ आ जाएगा। और हम क्या करेंगे नीचे से ऊपर इसको लिखना चालू करेंगे तो सिक्सटी टू यहाँ पर इसका क्या आ गई वैल्यू आकर डिस्प्ले हो जाएगी। तो चलो इस प्रोग्राम में यहाँ पर आउटपुट कितना आएगा सिक्सटी टू।
यदि आप इस प्रोग्राम को कंपाइल और रन करते हैं एग्जाम्पल नंबर वन थ्री, तो पहले तो फाइव ज़ीरो आएगा, लेकिन बाद में कितना आएगा सिक्सटी टू, क्योंकि ऑक्टेल है, सॉरी डेसिमल है, वो किसमें कन्वर्ट हो गया, ऑक्टेल नंबर में कन्वर्ट हो गया। अच्छा ध्यान से समझना, ऐसे ही जावा प्रोग्रामिंग ने हेक्साडेसिमल, कोई डेसिमल नंबर है ना, उसको हेक्साडेसिमल में डिस्प्ले करवाना है, तो उसके लिए जावा प्रोग्रामिंग ने हमें एक फॉर्मेट स्पेसिफायर दिया है, उसका नाम है परसेंटाइल एक्स। तो अब देखो, अब यहाँ पर क्या आउटपुट आएगा हमें ये समझना है। तो देखो लास्ट एग्जांपल में अपन ने क्या करा था, यदि डेसिमल को ऑक्टेल में कन्वर्ट करना हो तो क्या करा था अपन ने, एट से डिवाइड करा था। ऐसे ही डेसिमल को यदि हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना हो तो सिक्सटीन से डिवाइड करना पड़ेगा। मतलब फाइव जीरो नंबर है आपका, इसको आपने क्या करा सिक्सटीन से डिवाइड करा, तो कितने टाइम्स डिवाइड होगा, थ्री टाइम्स। रिमाइंडर कितना बच गया, टू। और अब सिक्सटीन से थर्टी सॉरी थ्री को डिवाइड करा तो ये होगा नहीं डिवाइड, इसलिए ये एज इट इज़ ऐसा का ऐसा आ जाएगा, इसलिए आउटपुट कितना आएगा थर्टी टू, यहाँ पर आउटपुट आकर इसका डिस्प्ले हो जाएगा। ठीक है, प्रोसेस हमें ध्यान रखना है कि इसको नीचे से ऊपर ही लिखना है। जैसे ये देखो नीचे से ऊपर गया, ठीक है, सिक्सटी टू, ट्वेंटी थ्री नहीं थर्टी टू है ना, नीचे से ऊपर, ट्वेंटी सिक्स नहीं सिक्सटी टू। तो अभी इस प्रोग्राम में यहाँ पर आउटपुट कितना आना चाहिए, थर्टी टू। तो यदि आपने इस प्रोग्राम को क्या करा, यहाँ पर कंपाइल करा और रन करा, तो देखो यहाँ पर आउटपुट आकर कितना डिस्प्ले हो गया, थर्टी टू आउटपुट आकर क्या हो गया, डिस्प्ले हो गया। क्लियर इतना एग्जाम्पल? चलो हम इसे एक और एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन, तो फोर्टीन डॉट जावा से क्या करा हमने, प्रोग्राम को सेव करा, क्लास का नाम भी हमने दे दिया फोर्टीन, और यहाँ पर नंबर ले लिया सपोज हमने नाइन्टी थ्री, ठीक है। अच्छा देखो नाइन्टी थ्री किसमें, डेसिमल में, तो डेसिमल का परसेंटाइल डी डेसिमल कितना आउटपुट आएगा नाइन्टी थ्री। अब समझो यहाँ पर, अब डेसिमल का ऑक्टेल में कितना आउटपुट आएगा और डेसिमल का हेक्साडेसिमल में कितना आउटपुट आएगा, हमें ये निकालना है। आ, ये दूसरा प्रोग्राम है, बहुत शानदार है, बहुत अच्छा है, ध्यान से समझना है। पर देखो आप एक छोटी सी गलती करेंगे इसमें, इसीलिए हमने ये नाइन्टी थ्री वाला एग्जाम्पल लिया। आ, चलो हम इसको सॉल्व करते हैं। डेसिमल को किस में कन्वर्ट करना, ऑक्टेल में, और डेसिमल ऑक्टेल में कन्वर्ट करने की प्रोसेस क्या होती है, एट से डिवाइड करना। डेसिमल को ऑक्टेल में कन्वर्ट करना मतलब एट से डिवाइड करना। तो डेसिमल नंबर कितना नाइन्टी थ्री है क्या, हाँ जी नाइन्टी थ्री, ठीक है। अब देखो नाइन्टी थ्री को क्या करा हमने, डिवाइड करा किससे, एट से, तो वन टाइम्स और फिर से वन टाइम्स, क्योंकि आ, कितना थर्टीन हो गया, लेकिन रिमाइंडर कितना बच गया यहाँ पर फाइव। एट से आपने डिवाइड करा इलेवन को कितने टाइम्स, वन टाइम्स, लेकिन रिमाइंडर कितना बच गया थ्री। और एट से आपने डिवाइड करा वन को, तो वन डिवाइड होगा नहीं, इसलिए वन क्या होगा एज इट इज़ आ जाएगा। तब तक डिवाइड करते जाना है जब तक नंबर से डिवाइड ना हो, ठीक है। अब नीचे से ऊपर से क्या करना है, इसको लिखना है, तो वन थर्टी फाइव यहाँ पर अपनी क्या आ रही है, वैल्यू आ रही है। तो अब हमने करा कि यहाँ पर लिख दिया वन थर्टी फाइव।
अब आपको क्या करना है, जो आपका 93 नंबर है उसको क्या करना है, हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। अब ये ध्यान से समझना, ठीक है, इसमें आप छोटी सी गलती कर सकते हो। तो 93 को क्या करना है, मतलब हेक्साडेसिमल को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो 16 से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो 93 को आपने क्या करा, 16 से डिवाइड करा, तो कितने टाइम्स डिवाइड होगा, 5 टाइम्स, और रिमाइंडर कितना बच गया यहाँ पर, 1 3 13। अच्छा, 16 से 5 को डिवाइड करा, डिवाइड होगा क्या, नहीं होगा, इसलिए 5 क्या होगा, एज इट इज़ यहाँ पर आ जाएगा। तो बच्चे गलती क्या करते हैं कि सोचते हैं इसका आउटपुट 5 1 3 आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इस चीज़ को ध्यान से समझना कि इसका आउटपुट कितना आएगा। देखो, हमने पहले पढ़ा था कि हेक्साडेसिमल में ए का मतलब कितना होता है, 10, यदि आपने पहले लेक्चर पढ़े होंगे। बी का मतलब 11, सी का मतलब 12, डी का मतलब 13, ई का मतलब 14 और एफ का मतलब 15 होता है। तो देखो ई का मतलब कितना, सॉरी डी का मतलब कितना होता है 13, तो यहाँ पर 13 है तो कितना आएगा यहाँ पर डी, और कितना आएगा 5, तो इसका आउटपुट कितना आएगा 5 डी, और इसका आउटपुट कितना आ रहा है 135। और यदि आपने इस प्रोग्राम को आ, हम एडिट करके लिखते हैं 5D अपना आउटपुट आ रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो अभी हमने क्या करा कि इस प्रोग्राम को कंपाइल करा और रन करा, तो जो हमने आउटपुट लिखा है वही आकर डिस्प्ले होना चाहिए। एग्जाम्पल नंबर 14 है, तो हम 14 नंबर के एग्जाम्पल को क्या करते हैं, कंपाइल करते हैं और 14 नंबर के एग्जाम्पल को ही क्या करते हैं यहाँ पर रन करते हैं। तो देखो 93, 135 और 5D यहाँ पर आउटपुट आकर क्या हो गया आपका डिस्प्ले हो गया। तो हुआ क्लियर कि हेक्सा यदि कोई नंबर आपने लिखा है यहाँ पर तो उसका ऑक्टेल में कैसे कन्वर्ट करना, 8 से डिवाइड करके, और जो रिमाइंडर आता है उसको लिखते हो, सिंपल है, ठीक है। और जो हेक्साडेसिमल में कैसे कन्वर्ट करना है, 16 से डिवाइड करके, और जो उसका रिमाइंडर आता है ना उसको क्या करना है आपको लिखते आना, जैसे 16 से डिवाइड करा, 8 से डिवाइड करा, ठीक है। तो बहुत सिंपल प्रोसेस है, इस चीज़ को आप ध्यान दो, इनकी आप प्रैक्टिस करो। तो हमने अभी क्या सीखा यहाँ पर कि यदि किसी नंबर को डेसिमल से ऑक्टेल में कन्वर्ट करना हो तो आप कैसे करते हो किसी नंबर को, ठीक है, डेसिमल को ऑक्टेल में कैसे, सेकंड क्या देखा, डेसिमल को हेक्साडेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हो ये भी देखा 16 से डिवाइड करके। आपके लिए कुछ हमने क्वेश्चन यहाँ पर दिए हैं, तो आप इनको, जैसे आपकी integer type x equal to sixty two है तो इसका आउटपुट क्या आएगा, तीनों अलग अलग फॉर्मेट स्पेसिफायर के करस्पॉन्डिंग आपको चेक करना है। आ, तो सारे एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। एक आपको दिया number integer type x equal to eight zero, तो इसका आउटपुट यहाँ पर तीनों के फॉर्मेट स्पेसिफायर के करस्पॉन्डिंग क्या आएगा। और लास्ट एग्जांपल है x equal to one seven zero. तो इन तीनों प्रोग्राम को आप सॉल्व करिए और जो हमने बताया पहले उनकी क्या करिए, प्रैक्टिस कीजिए। अब नेक्स्ट लेक्चर में printf नाम की मेथड की और भी कुछ वर्किंग है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तब तक के लिए ओके बाय।